इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं NHM की जो वैकेंसी जारी की गई है मध्य प्रदेश के द्वारा, इस फॉर्म को आप ऑनलाइन कैसे अप्लाई करेंगे। इसमें टोटल जो आपको पोस्ट मिलेगा 5835 पदों पे ये भर्ती जारी की गई है। स्टाफ नर्स, ANM और लैब टेक्नीशियन के पोस्ट पे ये भर्ती आपकी अप्लाई होना स्टार्ट है। फॉर्म की अप्लाई होने की स्टार्टिंग जो डेट है 28 दिसंबर से ये फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई होगा और 15 जनवरी तक आप लोग फॉर्म अप्लाई करेंगे। इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना पड़ेगा और इसमें आपका एग्जाम भी नहीं होगा। सभी पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशंस मांगी गई हैं। स्टाफ नर्स के लिए आपके पास बीएससी नर्सिंग या जीएनएम की सर्टिफिकेट होनी चाहिए। आपकी ये जो रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए वो मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिलिंग के द्वारा ये आपकी रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए। ANM के लिए आपके पास ANM की सर्टिफिकेट चाहिए, ये ओनली फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। लैब टेक्नीशियन के लिए जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे आपके पास डिग्री या डिप्लोमा की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। Laboratory technology with registration Madhya Pradesh paramedical counselling के द्वारा आपकी ये रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए। सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके वीडियो को वॉच कर सकते हैं। चलिए डायरेक्ट चलते हैं फॉर्म अप्लाई करने के प्रोसीड पे। आपको सबसे पहले इस पेज पर आना है। इस पेज का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप चाहे गूगल में आके सर्च कर सकते हैं। upsarkariresults.in आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पे सारा आर्टिकल आपको लिखा गया है, आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देनी है और आपका सिलेक्शन प्रोसीड क्या रहेगा, सब कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अप्लाई करने के लिए आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको सम यूजफुल इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको मिल जाएगा। यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन के जस्ट बगल में आपको मिलेगा तीनों पोस्ट का यहाँ पे लिंक। आप जिस भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे स्टाफ नर्स, ANM और लैब टेक्नीशियन, आप जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं जस्ट गाइस आपको वहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक अगला पेज शो होगा। यहाँ पे आपको डिटेल्स जो है वो यहाँ पे मेंशन की जाएंगी, नोटिफिकेशन और डिस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको सारा कुछ मिल जाएगा। आप यहाँ पे एक एक करके डिटेल्स जो है वो चेक कर सकते हैं। सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे हिंदी में मिल जाएंगी। अप्लाई करने के लिए आपको जस्ट गाइस यहाँ पे अप्लाई now का ऑप्शन मिलेगा। उससे पहले आपको दोस्तों यहाँ पे ऊपर की तरफ दो ऑप्शन मिलेगा, लॉग इन एंड रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे दोस्तों आप अप्लाई now पे भी यदि आप क्लिक करेंगे तो सेम यही प्रोसीड आप करेंगे। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद आपको लॉग इन करके फॉर्म अप्लाई करना है। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ दो ऑप्शन मिलेगा, लॉग इन एंड रजिस्ट्रेशन। आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आवेदन की जो एप्लीकेशन पत्र है वो आपके सामने शो होगी। यहाँ पे आपको सारा इन्फॉर्मेशन डिटेल्स जो है वो फिलअप करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना टाइटल सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पे आपको अपना मेल आईडी लिखना है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है और यहाँ पे एक पासवर्ड अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बनाना है जो कि आपको याद रहे और स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे I agree करना है इस बॉक्स में टर्म एंड कंडीशन पे और यहाँ पे आपको ये जोड़कर लिख देनी है और यहाँ साइन इन पर आपको क्लिक कर लेना है।
जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल नंबर ये आपकी यहाँ पे शो होगी। कंफर्मेशन के लिए आपको वो मोबाइल नंबर फिर से यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप मोबाइल नंबर लिखने के बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप अपने डैशबोर्ड में आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं डैशबोर्ड आपके सामने शो हो रही है, नाम आपका यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे अभी फ़िलहाल आप साइन इन है और अगर आप साइन आउट होना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप साइन आउट हो सकते हैं। आवेदन पत्र आपको यहाँ पे नीचे की तरफ सब कुछ शो होगा, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा। सीरियल नंबर, पोस्ट कोड और यहाँ पे पद नेम एंड यहाँ पे आपको वैकेंसी संख्या और यहाँ पे आवेदन करने की लिंक। आप जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं यहाँ पे सारे पोस्ट और कितना कितना पोस्ट है किसमें, ये सब कुछ यहाँ पे शो हो रही है। आप जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं उसके बगल में आपको आवेदन करें या अप्लाई ऑनलाइन का आपको ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। आप चाहें दोस्तों यहाँ पे किसी भी पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे सेम प्रोसीड आपको करना है। यदि आप लोग ANM या लैब टेक्नीशियन के लिए आवेदन करेंगे तो आपको यही सेम प्रोसीड करना है। आपके पास बस क्वालिफिकेशन डिटेल्स अदर अदर देनी है, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट क्वालिफिकेशन आपको देना है, लेकिन आपको सारा प्रोसीड जो है वो बिल्कुल सेम करनी है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है इस फॉर्म को हम चलिए आवेदन करके आपको ऑनलाइन दिखाते हैं। यहाँ आपको आवेदन करें या अप्लाई now पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नया पेज शो होगा और यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनल क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और लोकेशन प्रेफरेंस और इमेज डॉक्यूमेंट्स एंड फाइनल आपको सबमिट करना पड़ेगा। ये सारी स्टेप आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी इस आवेदन को कंप्लीट सबमिट करने के लिए। कुछ यहाँ पे डिटेल्स जो है पर्सनल डिटेल्स में आपकी ऑलरेडी यहाँ पे फिलअप रहेगी। यहाँ पे दोस्तों जो ऑप्शन आपका फिलअप नहीं रहेगा आपको वो ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको इस बॉक्स में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। आपकी दोस्तों जो डेट ऑफ बर्थ ली जाएगी 1 जनवरी 2021 से आपकी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ ली जाएगी। यहाँ पे आप अपने फादर का नाम या आप अपने हस्बैंड का नाम आप यहाँ पे लिख सकते हैं। यहाँ पे इस बॉक्स में अल्टरनेटिव अगर आपके पास कोई अदर मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे आप दे सकते हैं, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने जिला यानी कि डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना है। अगर आप मध्य प्रदेश के निवासी नहीं हैं तो यहाँ पे आप अदर स्टेट पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद इस बॉक्स में आपको अपना मैरिटल स्टेटस जो है वो बतानी है, आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं, सिंगल है तो यहाँ पे यस करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस लिखनी है। आपको अपना एड्रेस जो है वो पिन कोड के साथ अपना पूरा एड्रेस लिखना है। इस बॉक्स में आपको अपना यहाँ पे बताना है कि सेम एड्रेस पे आप रहते हैं तो यहाँ पे ट्रिक मार्क करनी है। अगर अदर किसी एड्रेस पे रहते हैं तो वो आपको ट्रिक मार्क यहाँ से हटानी है और वो एड्रेस आपको इस बॉक्स में लिखना है। उसके बाद नीचे आपको आना है, यहाँ पे आपका डोमिसाइल स्टेट जो है वो सेलेक्ट करना है। जो भी आपका डोमिसाइल स्टेट है वो अपना स्टेट यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कैटेगरी जो है वो सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद यहाँ पे अगर आप डिसेबिलिटी है तो यहाँ पे येस करेंगे, अगर नहीं है तो यहाँ पे आपको नो कर लेना है। उसके बाद नीचे की तरफ आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको नो कर लेना है। यहाँ पे एनी क्रिमिनल केस के बारे में कही जा रही है, आपके ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस चल रही है तो आपको यहाँ पे येस करना है, अगर नहीं चल रहा है तो यहाँ पे आपको नो कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन को आपको येस कर लेना है, टिक मार्क कर लेनी है चेक बॉक्स को। एंड उसके बाद यहाँ पे submit and proceed to next के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको फिलअप करने के लिए आ जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे 10वीं की क्वालिफिकेशन डिटेल्स देनी है, उसके बाद 12वीं की क्वालिफिकेशन डिटेल्स देनी है, उसके बाद यहाँ पे आपको ANM की क्वालिफिकेशन डिटेल्स जो है वो फिलअप करनी पड़ेगी। 10वीं की क्वालिफिकेशन डिटेल्स देने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज शो होगा। यहाँ पे आपको स्पेशलाइजेशन यानी कि सब्जेक्ट आपको लिखनी है कि आपने ये 10वीं की क्वालिफिकेशन किस सब्जेक्ट से किया है। अगर आपने साइंस से किया है तो साइंस भी लिख सकते हैं, या आपके पास 10वीं के क्वालिफिकेशन में जो जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट आप पूरा यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपने इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है और उसके बाद गाइस यहाँ पे आपका ये क्वालिफिकेशन किस प्रकार का है, फुल टाइम है या पार्ट टाइम है या ऑनलाइन है या अदर है या जो भी है, यहाँ पे आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद नीचे की तरफ आपको आना है, यहाँ पे आपकी कोर्स कब स्टार्ट हुई है और कब तक आपने कंप्लीट किया है वो आपको डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद नीचे आपको आना है, यहाँ पे आपने ये क्वालिफिकेशन परसेंटेज से किया है या CGPA से किया है या GPA से किया है, जैसा भी आपने किया है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको टोटल जो परसेंटेज है वो आपको इस बॉक्स में लिख लेना है। यहाँ पे आपको अपने 10वीं का जो अंक पत्र यानी कि मार्कशीट है उसका यहाँ पे आपको फोटो स्कैन करके अपलोड करना है। यहाँ चूज फाइल पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट्स का जो फाइल है वो आप अपलोड करेंगे। JPG format में लिया जाएगा या PNG format में ये आपकी मार्कशीट है वो ली जाएंगी। सब कुछ डिटेल्स लिखने के बाद मार्कशीट अपलोड करने के बाद यहाँ आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा ऐड का, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी 10वीं की जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। इसमें आप मॉडिफाई यानी कि एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं। उसके बाद इसी प्रकार आपको यहाँ पे 12वीं की क्वालिफिकेशन देनी है और उसके बाद ANM की क्वालिफिकेशन देनी है। सभी क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको यहाँ पे देने के बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे अदर आपके पास कोई और क्वालिफिकेशन डिटेल्स है तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ऐड नहीं करना चाहते तो इसे आप छोड़ सकते हैं। आपने जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स दिया है आप उसमें मॉडिफाई भी कर सकते हैं। जैसे आपने 10वीं की क्वालिफिकेशन डिटेल्स दिया है सेम उसी प्रकार सभी क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको यहाँ पे देना है। उसके बाद नीचे की तरफ आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा save and proceed to next button, आपको इस पर क्लिक कर लेना है।
जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगले स्टेप पे आ जाएंगे। ये है आपकी एक्सपीरियंस। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, अगर नहीं है आपके पास एक्सपीरियंस तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यदि जिनके पास एक्सपीरियंस है वो अपना यहाँ पे ऐड न्यू एक्सपीरियंस डिटेल्स पे क्लिक करके यहाँ पे एक्सपीरियंस देंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना संस्था का नाम लिखना है और ये आपका संस्था जो है वो किस प्रकार का है, प्राइवेट है, पब्लिक है, जैसा भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने इंडस्ट्री का नाम लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपका क्या पद है वो आपको यहाँ पे लिखना है। कब से कब तक आपने किया है वो डेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपकी क्या जिम्मेदारी है वो आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करनी है। एक शॉर्ट वर्ड में आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है और वो अनुभव जो आपकी एक्सपीरियंस है उसका यहाँ पे स्कैन किया हुआ कॉपी यहाँ पे आपको अपलोड करना है और यहाँ आपको ऐड के बटन पे क्लिक कर लेना है। यदि आपके पास ये एक्सपीरियंस नहीं है तो इसे आप ब्लैंक छोड़ के save and proceed to next के बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको प्रेफरेंस जो है वो यहाँ पे सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे प्रेफरेंस आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको जो जैसा लगे, जिसको आप फर्स्ट ऑप्शन पे लाना चाहते हैं उसको फर्स्ट ऑप्शन पे कर सकते हैं, जिसको लास्ट में करना चाहते हैं आप लास्ट में कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक टर्म एंड कंडीशन मिलेगा, इस चेक बॉक्स को येस करना है और उसके बाद save proceed and next button पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपकी इमेज डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपलोड करने के लिए आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना फोटो जो है वो अपलोड करना है। चूज फाइल पे क्लिक करके अपलोड करना है। 100 KB की यहाँ पे मैक्सिमम साइज मांगी गई है, 100 KB से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और JPG format में लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपकी सिग्नेचर ली जाएगी। सिग्नेचर का साइज जो है वो भी 100 KB का है और यहाँ पे JPG format में लिया जाएगा। आपको यहाँ चूज फाइल पे क्लिक करके अपलोड करना पड़ेगा। नीचे की तरफ आपको जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है, यहाँ पे आपको अपने कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। यहाँ चूज फाइल पे क्लिक करके आप अपलोड करेंगे। PDF format, JPG format में यहाँ पे ले लिया जाएगा और इसकी साइज जो मांगी गई है 200 KB की यहाँ पे साइज मांगी गई है। उसी प्रकार यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। ये जो आपके डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो सभी के लिए अनिवार्य की गई है, यहाँ पे हिंदी में लिखी गई है, आप इसे रीड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे गाइस आपके अपने सर्टिफिकेट की जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे आपको अपलोड करनी है। ANM की जो सर्टिफिकेट है, जो भी आप क्वालिफिकेशन दिए रहेंगे उसका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की जो सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। चूज फाइल पे क्लिक करके ये ओनली PDF format में यहाँ पे फाइल मांगी गई है और 5 MB का यहाँ पे साइज मांगी गई है। सभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद यहाँ update and proceed to next के बटन पे क्लिक कर लेना है। आपको अपने एग्जामिनेशन सेंटर के लिए यहाँ पे आपको अपना प्रेफरेंस जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप जहाँ पे भी एग्ज़ाम देना चाहते हैं उसको आप फर्स्ट कर सकते हैं या आप लास्ट कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जिसको भी यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप यदि अपने एप्लीकेशन का प्रीवियस चेक करना चाहते हैं, आपने जो फिलअप किया है वो सभी कुछ डिटेल्स चेक करना चाहते हैं तो यहाँ प्रीवियस एप्लीकेशंस पे आप क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन की जो प्रीवियस की पेज है वो यहाँ पे सब कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पे शो कराई जाएंगी।
एंड उसके बाद यहाँ नीचे आपको आना है और यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन का एक ऑप्शन मिलेगा जिस पे आपको टिक मार्क करनी है और यहाँ पे आपको कंटिन्यू एंड सबमिट एप्लीकेशन पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे एक आपके सामने पॉपअप की तरह पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपसे कहा जाएगा अगर आपने यहाँ पे सब कुछ डिटेल्स चेक कर लिया है और सबमिट करना चाहते हैं तो यहाँ ओके के बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपकी एप्लीकेशन की जो फॉर्म है वो सेव हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन स्टेटस एंड आपका नाम यहाँ पे शो होगा और आपके मोबाइल नंबर पर और मेल आईडी पर इनके द्वारा एक मैसेज जो है वो सेंड कर दिया जाएगा कि आपकी एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो कंप्लीट सबमिट हो चुकी है। ये आपकी वैकेंसी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसी है और आपकी एप्लीकेशन की जो सीरियल नंबर है वो यहाँ पे देखिए शो हो रही हैं। आप इस सीरियल नंबर से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को लॉगिन करके आप चेक कर सकते हैं। प्रिंट करना चाहते हैं एप्लीकेशन फॉर्म तो आपको यहाँ प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करेंगे आपकी एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे शो होगी और यहाँ पे अपने एप्लीकेशन फॉर्म को आप प्रिंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से गाइस ये एप्लीकेशन फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। आप यदि अदर किसी भी पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे तो जो मैंने स्टेप यहाँ पे आपको बताया है सेम वही स्टेप से आपको ये फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा। बस आपको क्वालिफिकेशन डिटेल्स जो है वो डिफरेंस देनी पड़ेगी। तो ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा। आपके मन में यदि कोई भी सवाल होगा तो वो कमेंट करके आप हमसे पूछ लीजिएगा एंड आपके मन में कोई सुझाव है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो यदि अच्छा लगेगा इस वीडियो को आप लोग लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। सो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।